हे दोस्तों, welcome to our channel stock market India. आप अगर चैनल पे नया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर द जेन्युइन इन्फॉर्मेशन। और आपका कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।
तो दोस्तों आज है सिक्सटीन फरवरी 2022। मार्केट के अंदर आज काफ़ी वॉलेटाइल सिचुएशन हमें देखने को मिला। निफ्टी जहां पे आज स्टार्टिंग की अगर हम बात करें थोड़ा पॉजिटिव में ओपन हुआ था, उसके बाद कुछ टाइम के लिए थोड़ा नीचे भी आया था, आप देख सकते हो अराउंड ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के आसपास। उसके बाद धीरे धीरे हमें रिकवरी देखने को मिला। इवन लगभग एक डेढ़ बजे या दो बजे के तक ये मार्केट काफ़ी ऊपर पॉजिटिव में देखने को मिला था। उसके बाद ठीक दो पंद्रह ढाई बजे के आसपास से मार्केट के अंदर फिर से हमें गिरावट स्टार्ट हुआ और एंड होते होते ऑलमोस्ट आज की डेट में फ्लैट में क्लोजिंग दिया मार्केट। और उसके साथ साथ मोस्ट ऑफ द शेयर के अंदर भी आज की डेट में सेम टू सेम देखने को मिला कि पूरा का पूरा दिन काफ़ी पॉजिटिव चल रहा था या फ्लैट चल रहा था। उसके बाद हमें एंड होते होते थोड़ा बहुत गिरावट के साथ क्लोजिंग दिया। तो बात करेंगे यहाँ पे दोस्तों हम टाटा पावर कंपनी लिमिटेड के ऊपर। देखिए इसका चार्ट पैटर्न भी आज की डेट में ठीक सेम टू सेम रहा। स्टार्टिंग से काफ़ी ज़्यादा हमें तेज़ी देखने को मिला था, ऑलमोस्ट 236 तक शेयर पहुंच गया था, ऑलमोस्ट तीन परसेंट की तेज़ी भी हमें देखने को मिला आज की डेट पे। उसके बाद थोड़ा बहुत फ्लैट एंड एंड होते होते देखिए करीबन सेम टू सेम मार्केट जैसे गिरना स्टार्ट हुआ तो टाटा पावर के अंदर भी थोड़ा बहुत नीचे आके ऑलमोस्ट फ्लैट में आज की डेट में क्लोजिंग दिया, लगभग दो सौ तीस रुपये, जो टाटा पावर का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है। इसके पहले भी मैं आपको बहुत बार बताया था कि दो सौ पच्चीस से दो सौ तीस रुपये का लेवल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, उसके नीचे दो सौ से दो सौ दस, जो कि लास्ट कुछ टाइम से हमने देखा था, इसी लेवल के ऊपर इसको हर बार सपोर्ट मिलता है। तो खैर टेक्निकल डिस्कशन हम बाद में करेंगे। सबसे पहले जो दो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, तो दोस्तों सबसे पहला न्यूज़ आपके सामने है जो कि मनी कंट्रोल की वेबसाइट में करीबन आज की डेट पे आप देख सकते हो साढ़े ग्यारह बजे के आसपास पब्लिश हुआ था। तो न्यूज़ का हेडलाइन दोस्तों आपके सामने है, Tata power gains nearly three percent as Morgan and Stanley raise target price. Morgan Stanley दोस्तों एक दिग्गज ब्रोकरेज कंपनी है, इंडिया का नहीं इंडिया का बाहर का, यानी फॉरेन ब्रोकरेज कंपनी है। टाटा पावर के ऊपर यहाँ पे जो टारगेट रेस किया गया है, जिसके कारण आज की डेट पे करीबन तीन परसेंट की तेजी देखने को मिला था उस टाइम पे, मतलब अर्ली मॉर्निंग पे करीबन साढ़े दस ग्यारह बजे के आसपास। तो बेसिकली कितना टारगेट दिया वो दिखाने से पहले दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता के रखना चाहता हूँ। कुछ टाइम पहले आपको मालूम होगा, लगभग एक डेढ़ महीने पहले, इवन उसके पहले भी मैं आपको शेयर किया था, ये जो फॉरेन ब्रोकरेज कंपनीज होता है या रेटिंग एजेंसी कंपनी होता है, जैसे कि मॉर्गन स्टैनली हो गया, गोल्डमैन सैच हो गया, ठीक है, ये सारे जो ब्रोकरेज कंपनीज फॉरेन पहले डाउनग्रेड रेटिंग करता है, जो, जो कि टाटा पावर के ऊपर इसके पहले किया था, याद होगा एक सौ नब्बे का, तब टाटा पावर का शेयर चल रहा था दो सौ तीस, दो सौ पैंतीस इसी रेंज पे। उसके बाद वो टारगेट को थोड़ा और रेस किया, जो नया टारगेट देता लास्ट टाइम मुझे अच्छे से याद है दो सौ दस का। आज की डेट में देखिए ये टारगेट बताया जा रहा है दो सौ अट्ठाईस का, यहाँ पे आप देख सकते हो। Research firm Morgan Stanley has maintained an equal weight rating on Tata Power and raised the target price two hundred twenty eight per share. ठीक है, मतलब ये एक बहुत ही घिसा पीटा तरीका हो गया कि पहले जो कि शेयर का डाउनग्रेड करो या बोल सकते हो बहुत ही कम, मतलब जो डिजर्व करता है, जो कि इसका वैल्यू है उससे काफ़ी नीचे इसका टारगेट प्राइस दो। उसके बाद शेयर के अंदर जब गिरावट आएगा तब उसके अंदर यही लोग खरीदते हैं, मतलब बाहर का नहीं, ये जो फॉरेन इन्वेस्टर्स है या फॉरेन ब्रोकरेज कंपनीज है, ये सारे मतलब टाई अप रहता है, ये लोग ही एंट्री लेता है। लेने के बाद फिर शेयर के ऊपर हमें तेजी देखने को मिलता है। और इसमें फंस जाता है कौन, बेचारा रिटेल इन्वेस्टर, क्योंकि जब शेयर गिरता गिरने लगता है तो स्पेशली बिगिनर्स को लगता है कि ये और गिरेगा और गिरेगा, तो वो लोग सेल करके निकल जाता है। और सेल करके अब शेयर कौन खरीदता है, ये जो फॉरेन इन्वेस्टर्स है। तो डेफिनेटली दोस्तों मैं आपको बोल रहा हूँ कि गलती से एक भी शेयर सेल मत करना, ये सब न्यूज़ के चलते गलती से एक भी शेयर सेल मत करना, क्योंकि इन्होंने देख लिया, ये सारे जो इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स या ब्रोकरेज कंपनीज देख लिया कि tata power अभी 190 में नहीं जाने वाला, हमें थोड़ा सा इसको प्राइस को रेस करना पड़ेगा। तो उसके बाद क्या किया, दो सौ दस में किया, आज की डेट में 228 दे दिया। कुछ दिन या कुछ साल बाद देखना यही टारगेट प्राइस ये और ऊपर करेगा और तब tata power का शेयर प्राइस और ऊपर पहुंच जाएगा। तो इसके लिए मैं बोल रहा हूँ कि गलती से भी दोस्तों आपके पास अगर शेयर है, चाहे कोई भी लेवल पे, सेल करने का गलती मत करना। नेक्स्ट न्यूज़ की तरफ चलते हैं, जो कि आपको मालूम होगा लास्ट दो दिन भी मैं आपको शेयर किया था कि tata power को यहाँ पे एफ एन ओ सेगमेंट से बैन कर दिया था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो escort sale among stock under stocks under NSE F N O ban list, और वहाँ पे जो कि tata power बैन था आज की डेट में tata power को आउट कर दिया गया है। ये एक सिंपल सी फंडा है दोस्तों, जो कि हर एक शेयर का एम डब्ल्यू पी एल का परसेंटेज होता है। वो परसेंटेज अगर कोई भी शेयर का 95% के ऊपर चला जाता है, कब जाता है, जब शेयर के अंदर बहुत ज़्यादा हमें वॉल्यूम देखने को मिलता है, बहुत ज़्यादा इंट्राडे Trading वगैरह देखने को मिलता है, तब एम डब्ल्यू पी एल का परसेंटेज 95% ऊपर अगर चला जाता है तो यहाँ पे जो कि एन एस सी द्वारा यहाँ पे बैन कर दिया जाता है एफ एन ओ सेगमेंट पे। एफ एन ओ सेगमेंट पे बैन करने से क्या होता है, जो कि फॉरेन एंड यहाँ पे जो फ्यूचर एंड ऑप्शन सेगमेंट, उस पर्टिकुलर सेगमेंट में आप यहाँ पे ट्रेड नहीं कर सकते। बाकी नॉर्मली आप सब कुछ खरीदारी बिकवाली सब कुछ नॉर्मली कर सकते हो। और इससे बाहर आने का क्या तरीका है कि कोई भी शेयर का अगर एम डब्ल्यू पी एल का परसेंटेज 80 से नीचे चला जाता है तो डेफिनेटली उस केस में ये फिर से एफ एन ओ सेगमेंट मतलब ये जो अनबैन कर दिया जाता है, जो कि tata power का आज की डेट में कर दिया। तो ये दोनों अच्छा न्यूज़ था। आज की डेट पर अगर हम बात करें tata power की शेयर के अंदर काफ़ी ज़्यादा आज की डेट पे आप देख सकते हो वॉल्यूम के साथ साथ आज डिलीवरी भी ठीक ठाक आप बोल सकते हो देखने को मिला, जहाँ पे टोटल तीन करोड़ के ऊपर शेयर ट्रेड हुआ है, जिसके अंदर डिलीवरी देखने को मिला लगभग बाईस परसेंट के ऊपर शेयर। चलिए अभी हम बात करेंगे मुद्दे के बाद कि शेयर का कहाँ पे आपको खरीदना चाहिए, कहाँ पे यहाँ पे आपको एंट्री लेना चाहिए। ध्यान से सुनना, ऑब्जर्व करना, क्योंकि मार्केट बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है और वॉलेटाइल मार्केट में दोस्तों हमेशा आपको गिरावट के लिए भी प्रिपेयर रहना चाहिए, तेज़ी के लिए भी प्रिपेयर रहना चाहिए। ये मैं आपको बहुत बार बताया कि जो कि वॉलेटाइल मार्केट में गलती से भी दोस्तों एक खरीद लिया तो सेल मत करना हर बारी करके, क्योंकि मार्केट रिकवर होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, गिरने में भी ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आज की रेट पर अगर हम बात करें, शेयर तो ऑलमोस्ट फ्लैट में क्लोजिंग दिया, तो करीबन 45 के आसपास इसका आर एस I index निकल के आ रहा है, जो कि कुछ टाइम पहले हमने देखा था जब मंडे के दिन मार्केट गिरा था तो अराउंड यहाँ पे आप बोल सकते हो कि 220 के नीचे आ तो गया था, बट क्लोजिंग दिया था अराउंड 220 के आसपास। उसके बाद कल के दिन पे तो करीबन साढ़े चार पाँच परसेंट के आसपास हमें फिर से रिकवरी भी देखने को मिला। यानी इसका जो पुराना सपोर्ट लेवल यानी 225 से दो सौ, अ, दो सौ पच्चीस से 230 रुपए का लेवल, इस लेवल के बीच में फिर से पहुंच चुका है। तो फिलहाल अगर हम आज की डेट के अकॉर्डिंग बात करें तो tata power के लिए जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है वो मैं अभी अभी आपको बताया 225 से दो सौ रुपये का लेवल। इस लेवल के ऊपर ही Tata POWER को स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल रहा है, क्योंकि इसके पहले की अगर हम बात करें आप देख सकते हो जब लास्ट टाइम तेजी आया था, जब शेयर गिरा था, इसी लेवल पे सपोर्ट मिला था 225-30। थोड़ा और पीछे अगर हम देखोगे दिसंबर की फर्स्ट वीक में जब शेयर इसके नीचे आ गया था, इस पर्टिकुलर लेवल 225 के नीचे या 30 के नीचे, आप देख सकते हो शेयर बार बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया था। यानी जो पर्टिकुलर रेंज है इसमें एक टाइम पे जहाँ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस फेस किया था, वही रेंज पे आज की डेट पे Tata POWER को स्ट्रॉन्ग सपोर्ट भी मिल रहा है। अगर हम बात करें दोस्तों Tata POWER का एक साल का चार्ट पैटर्न, तो यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी दिन हो गया कि Tata POWER के अंदर कोई बहुत बड़ा हमें शार्प रैली देखने को मिला, अप ट्रेंड मतलब नहीं मिला, तो लगभग यहाँ पे चार महीने के ऊपर हो चुका है। तो डेफिनेटली दोस्तों आपके पास अगर शेयर है यहाँ पे सेल करने का सबसे वाली बात मैं बार बार बोल रहा हूँ, गलती मत करना, क्योंकि देखिए थोड़ी पीछे आ जाइए, जब शेयर प्राइस चल रहा था अराउंड यहाँ पे आप बोल सकते हो कि वही 100 120 के इस भीतर काफ़ी लंबा समय, ठीक आज की डेट में जो सिचुएशन बना हुआ है ठीक सेम टू सेम सिचुएशन दोस्तों उस दिन भी बना हुआ था, मुझे अच्छे से याद है। इवन उस टाइम पे मैं हर एक को खरीदारी करने का राय भी दिया था कि शेयर को पिक कीजिए, ये शेयर इस रेंज पे अगर आपने मिस कर दिया तो इन फ्यूचर में इस रेंज पे नहीं आने वाला है। और आज की डेट में देख लिया, जो लोग उस टाइम पे खरीदारी किया अच्छी बात है, आज की डेट में प्रॉफिट में है, जो लोग नहीं किया था वो लोग आज की डेट में बहुत ज़्यादा रिग्रेट कर रहा है। तो डेफिनेटली इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जब तक शेयर ना रैली आ जाए, शेयर में ना जंप आए, वो आपके लिए मौका है दोस्तों। Tata POWER जैसे क्वालिटी कंपनी, साथ साथ टाटा ग्रुप का ब्रांड वैल्यू जुड़ा हुआ है, जो कि डेढ़ सौ साल से पुराना एक कंपनी, इतना ट्रस्टेबल कंपनी दोस्तों, तो जिसके कारण मैं आपको बोल रहा हूँ कि धीरे धीरे करके इसके अंदर एंट्री लेते रहिए। जो आपका बाइंग लेवल रहेगा वो मैं आपको बता दिया। अगर शेयर लक बाई चांस मतलब आपका लक अच्छा है तो आपको 210 या 200 में मिल जाएगा, अगर मार्केट के अंदर गिरावट हुआ फर्दर, ठीक है, आगे इन फ्यूचर में, तो डेफिनेटली शेयर आपको 210 या 200 में मिल जाएगा। इस रेंज पे मिल गया तो डेफिनेटली बाई कर लेना। और आज की रेट पे अगर हम बात करें, आप यहाँ पे करेंट मार्केट प्राइस के ऊपर भी शेयर को पिक कर सकते हो, जो कि मैं आपको लेवल बताया दो सौ पच्चीस से 230। और इसके ऊपर की अगर हम बात करें जो लेवल्स निकल के आ रहे हैं वो है ढाई सौ रुपये का लेवल, क्योंकि लास्ट टाइम भी हमने देखा था शेयर के अंदर जब शार्प रैली आया था, शेयर यहाँ पे ढाई सौ रुपये के ऊपर पहुंच भी गया था। इस पर्टिकुलर जोन को देखिए, मतलब फरवरी की एकदम फर्स्ट वीक पे देखिए शेयर यहाँ पे करीबन ढाई सौ रुपये ऊपर काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल रहा था ब्रेकआउट के बाद, बट उसके बाद मार्केट के अंदर अगर गिरावट हुआ तो यहाँ पे डेफिनेटली कोई भी आप बोल सकते हो कि शेयर इतने भी अच्छे क्यों ना हो जाए वो रोक नहीं सकता खुद को, मतलब वो सपोर्ट सपोर्ट नहीं रह सकता कि मार्केट अगर एंटायर मार्केट के अंदर गिरावट हुआ तो डेफिनेटली शेयर के अंदर भी गिरावट हो गई। तो देखिए बोलिंजर बैंड का भी सेम टू सेम सिग्नल दे रहा है, देखिए जो कि इसके लोअर बैंड का नंबर निकल कर है करीबन 223, जो कि मैं अभी अभी आपको बताया कि इसका जो सपोर्ट जोन है 225 से 230, और अगर हम बात करें ऊपर की तरफ तो वो ऑलमोस्ट 260 के आसपास यहाँ पे इसका अपर बैंड का रेंज निकल कर आया है। तो डेफिनेटली दोस्तों इस पर्टिकुलर रेंज पे आप एंट्री ले सकते हो, बट हाँ लॉन्ग टर्म के लिए, क्योंकि शॉर्ट टर्म में हमने देख लिया कि मार्केट तरह तरह मतलब हर रोज़ कुछ ना कुछ हमें देखने को मिल रहा है, मतलब एक तो वॉलेटाइल हो रहा है या तो गिर रहा है, हर रोज़ न्यू न्यू खबर आ रहा है, नया नया खबर आ रहा है, तो उसके ऊपर भी मार्केट बहुत ज़्यादा रिएक्ट कर रहा है। तो जिसके कारण आपके पास अगर शेयर है सेल करने की गलती मत करना, दूसरे अगर नहीं है तो डेफिनेटली यहाँ पे आप बाई कर सकते हो करेंट मार्केट प्राइस के ऊपर बेस करके। और देखिए ऑलरेडी मार्केट बंद हो जाने के बाद भी छोटा मोटा क्वांटिटी यहाँ पे एएमओ साइड में ऑर्डर लग चुका है, ठीक है, तो मतलब एएम ऑर्डर लग चुका है बाइंग साइड में। तो इन्वेस्ट करने से पहले दोस्तों आप खुद भी अच्छे से पहले एनालाइज करना, स्टडी करना, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। तो वीडियो को यहाँ पे वाइंड अप करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।